हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग। आज इस वीडियो में बेसिकली हम आ, सीखने वाले हैं TYBMS Sem 6 का Question Paper का Solution. ये 2023 का Question Paper है। इसके पहले जो 2019 का Question Paper था जिसमें आपके अप्रैल एंड नवंबर के जो पेपर्स थे उसके Solution हमने देखे थे। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हुआ है। और जैसे आपको मालूम है कि TYBMS Sem 6 का अभी एग्जाम्स होने वाले हैं, ठीक है। टाइम टेबल तो अभी तक नहीं है, लेकिन टाइम टेबल बहुत ही जल्दी आपको आ जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट पे, जो कि मैं अपने इस चैनल पे आपके एग्जाम्स के रिलेटेड हर एक अपडेट करते रहता हूँ। आप चैनल को सब्सक्राइब करके अपने अपडेट को पा सकते हो, ठीक है। तो आज जो हम बेसिक सीख रहे हैं वो TYBCom Sem 6 का 2023 का Question Paper है। और इस Question Paper के हम लोग Question नंबर 2 का सी पार्ट करने वाले हैं। इससे पहले जो Question नंबर 1 और 2 का जो ए बी पार्ट था वो हमने कंप्लीट कर लिया हुआ है, ठीक है। आपको हर एक वीडियो, हर एक लेक्चर्स, हर एक कॉन्सेप्ट आपको मिल जाएंगे इस चैनल पे, ठीक है। और मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हुआ है ताकि आपको फाइंड आउट करने में डिफिकल्टीज ना हो, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अभी आज का जो अपना Question है। Question क्या है वो बेसिकली 2023 का पेपर आप डाउनलोड कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हुआ है। और इससे पहले ये मैं बता दूं कि ये 2015 में सेम Question आया था, ठीक है। Question क्या है ये हम देख लेते हैं। आप Question Paper डाउनलोड करके आप देखते रहिए, ठीक है। Five salesman are to be assign to 5 territories, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि 5 सेल्समैन है, ठीक है। उनको असाइन करना है आपको जॉब 5 टेरिटरीज के अंदर। And based on the past performance the following table shows the annual sales. और ये आप देख सकते हो ये जो टेबल शो कर रहा है ये एनुअल सेल्स शो कर रहा है बेसिकली, और इसका जो अमाउंट है वो इन लाख रुपीज है। That can be generated by each salesman in each territories. Find the optimal assignment to maximise the sales. तो आपको अभी यहाँ पे क्या करना है, मैक्सिमाइज करना है, ठीक है। सेल्स जो गिवन है, ऑब्वियसली जो सेल्स का होता है कॉन्सेप्ट या प्रॉफिट का कॉन्सेप्ट होता है या रेवेन्यू होता है, ये हमेशा मैक्सिमाइज होता है, ठीक है। मिनिमाइज में क्या आता है, आपका कॉस्ट हो गया या टाइम हो गया, तो ऐसे कॉन्सेप्ट यहाँ पे आते रहते हैं। तो आपको अभी ये टेबल यूज़ करना है और ये टेबल से आपको क्या करना है कि आपको बताना है कि इसमें कितने जो सेल्समैन है, ठीक है, उस उसने मतलब टोटल 5 सेल्समैन है और उन्होंने किस टेरिटरी में ज़्यादा अपना सेल्स जनरेट किया हुआ है, ठीक है। तो क्योंकि ऐसा अभी दिया हुआ है तो आपको उसमें आपको बताना है कि सेल्समैन 1 का कितना सेल्स जनरेट किया हुआ है, सेल, सेल्समैन 2 ने कितना जनरेट किया हुआ है, सेल्समैन 3 ने, सेल्समैन 4 एंड सेल्समैन 5 ने। तो आपको इस तरीके से बताना है। तो उसको कैसे बताएंगे, ये ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसपोर्टेशन का सम्स है बेसिकली, तो उसको आपको असाइंड करना है, ठीक है। तो वो कहाँ पे जनरेट कर सकता है, हम क्या करेंगे इसके लिए, ये मैक्सिमाइज का समय, तो जो अपना फर्स्ट स्टेप होता है मैक्सिमाइज का, उसमें आप पहले रिग्रेट करते हो, फिर रो मिनिमाइज करते हो, कॉलम मिनिमाइज करते हो एंड then analysis करते हो, एंड then उसके बाद जाके आपका आता है इसमें मतलब ऑप्टिमम सेल्स जनरेटेड, ठीक है। आपको ये जो स्टेप्स है ये सब में फॉलो करना है। अगर मिनिमाइज का समय रहेगा तो सीधा हम रो मिनिमाइज से चालू करते हैं और मैक्सिमाइज का रहेगा तो रिग्रेट मैट्रिक्स का कॉलम हम बनाते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, रिग्रेट मैट्रिक्स का कॉलम बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ ना, सबका कॉलम बना देता हूँ मैं, देन इसको सॉल्व करते हैं। रो मिनिमाइज का हो गया, कॉलम मिनिमाइज हो गया, एनालिसिस हो गया, तो ऐसा मैं सबका कॉलम यहाँ पे बना देता हूँ। देन इसके बाद फिर हम स्टार्ट करते हैं। आप भी चाहिए रहेगा, आप भी अपने नोटबुक के अंदर, ठीक है, सेम फॉर्मेट में आपको क्या करना है, टेबल बना के रेडी रखना है, तो हम फटाफट उसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। कॉलम तक एनालिसिस तक बना के रखिए, क्योंकि एनालिसिस में आपको चेक करना होता है कि number of the row and number of the column are equal है या नहीं है। जैसे देख सकते हैं यहाँ पे टोटल फाइव सेल्समैन है और फाइव टेरिटरीज है। दैट इज में ये क्या बैलेंस सम है। बैलेंस सम का मतलब क्या होता है, number of the row given है, number of the column given है, ठीक है। ये क्या दोनों इक्वल है क्या, क्योंकि इसमें आपके दो टाइप के सम्स हो गए, ठीक है। एक तो होता है अनबैलेंस और दूसरा होता है बैलेंस, ठीक है। तो ये बैलेंस सम है। अनबैलेंस सम में क्या होता है कि आपको या तो कॉलम नहीं दिया होता है या तो रो नहीं दिया होता है, जो कि ये इसके बारे में हमने लेक्चर्स में भी डिस्कस किया हुआ है, आप लेक्चर्स भी इसका देख सकते हो, ठीक है। चलिए अभी हम इसका कॉलम में बना लेता हूँ, देन इसके बाद स्टार्ट करते हैं। ओके क्लास, अभी हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पे regret matrix, row minimise, column minimise और एनालिसिस कॉलम बना दिया हुआ है, ठीक है। करना क्या है, अभी पहले रिग्रेट में कैसा करते हैं, ये जो मेन क्वेश्चन है उसमें से सबसे बिगर नंबर हम लोग फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। तो इसमें सबसे बिगर नंबर देखना है आपको, देख सकते हो यहाँ पे 26, 14, 10, 12, 9 गिवन है। 31, यहाँ पे 31 बिगर हो गया, अभी देख सकते हो इस रो में और रो में देख सकते हो सबसे बिगर क्या आ गया 31। अब देखते हैं 15, 18, 16, 21, 30, फिर 17, 12, 21, 30, 25, 20, 19, 25, 16 एंड 19। तो यहाँ पे सबसे बिगर मुझे दिखाई दे रहा है 31, राइट। तो अब हम क्या करेंगे, 31 माइनस करते हैं। 31 सबसे माइनस करना है, बस इतना है कि नेगेटिव में आपको आंसर नहीं लिखना है। तो 26 से थर्टी, 31 माइनस करना है तो 5 आएगा, फिर 14 करना है तो दैट इज मीन 17, ठीक है। 10 करेंगे तो 21, ठीक है। 12 माइनस करेंगे तो 19, देन 9 माइनस करेंगे यहाँ पे तो 22, ठीक है। 31 से 31 माइनस कर दो तो 0 हो गया। फिर 31 से 27 माइनस करेंगे तो 4। आप कैसे भी माइनस करो, बस आपका आंसर नेगेटिव में नहीं लिखना है, ठीक है। 31 से 30 माइनस किया तो 1, 31 से 14 माइनस करेंगे तो 17, ठीक है, और 16 माइनस करेंगे तो 15, ठीक है। अगेन 31 से 15 माइनस करेंगे तो यहाँ पे 16 हो गया, 18 माइनस करेंगे तो 13, ठीक है, 1 3, 16 माइनस करेंगे तो दैट इज मीन्स 15, 25 माइनस करेंगे तो 6, 30 माइनस किया तो 1, ठीक है। 17 माइनस करते हैं तो 14, 12 माइनस करते तो दैट इज मीन 19 हो गया यहाँ पे, ठीक है। 19 के बाद 21 माइनस करेंगे तो 10 आ गया, ठीक है, फिर 1, फिर 6। आपको इस तरीके से यहाँ पे पूरा माइनस करके लिखना पड़ेगा। बस आपको इतना ध्यान देना है कि कहीं पे रॉन्ग माइनस ना हो जाए तो पूरा सम रॉन्ग हो जाएगा अपना।
क्लियर। तो इस तरीके से आपका रिग्रेट मैट्रिक्स आ गया। अब क्या करना है, रिग्रेट से कॉलम सॉरी रो मिनिमाइज निकालना है। रो मिनिमाइज मतलब सर रो देखना है, ये रो है, रो में सबसे स्मॉलेस्ट नंबर देखना है। तो इसमें देख सकते हैं सबसे स्मॉलेस्ट नंबर क्या है, फाइव। तो फाइव आप ऐसा रो में माइनस करेंगे इस तरीके से, हॉरिजॉन्टली माइनस करेंगे तो फाइव में से फाइव गया तो जीरो हो गया, सेवनटीन में से फाइव माइनस करेंगे तो ट्वेल्व हो गया, देन ट्वेंटी वन माइनस किया तो सिक्सटीन, फिर फोर्टीन एंड देन दस से माइनस करेंगे तो सेवनटीन। सबको समझा क्या किया, सबसे स्मॉलेस्ट नंबर लेके माइनस करेंगे। अभी एस टू में देखो सबसे स्मॉलेस्ट नंबर क्या है, जीरो है, तो ये पूरा कॉपी हो जाएगा। तो zero four one seventeen fifteen, क्योंकि जीरो से कुछ भी माइनस करोगे तो आंसर सेम आ जाएगा। अभी इसमें थर्ड में देखते हैं तो सॉरी थर्ड में क्या है, सबसे स्मॉलेस्ट वन है, तो वन माइनस करेंगे, फिफ्टीन सिक्सटीन में से वन गया तो फिफ्टीन, थर्टीन में से वन, ट्वेल्व, फोर, फिफ्टीन में से one, fourteen, then five and then zero. Clear. And S four में देखते हैं वन है यहाँ पे, तो दैट इसमें थर्टीन, एटीन, नाइन, जीरो, फाइव, ठीक है। फिर इसमें क्या है, सबसे स्मॉलेस्ट नंबर सिक्स, तो फाइव सिक्स जीरो, ठीक है, नाइन एंड फिफ्टीन। तो ये आपके पास रो मिनिमाइज निकल गया। अब रो के बाद क्या करेंगे, कॉलम मिनिमाइज निकालेंगे। तो कॉलम में ऐसा जाएंगे, ठीक है, वर्टिकली। तो देख सकते हो यहाँ पे जीरो है, तो दैट इज में ये जो टी वन है ये पूरा कॉपी हो जाएगा कॉलम के अंदर। तो zero zero fifteen thirteen and five, ठीक है। फिर इसमें फोर है तो फोर माइनस करते हैं अभी, हाँ। तो ट्वेल्व में से फोर गया तो एट, फिर जीरो, फिर ट्वेल्व एट हो गया यहाँ पे। एटीन से फोर माइनस करो तो फोर्टीन एंड सिक्स माइनस करो तो टू। अभी टी थ्री में सबसे स्मॉलेस्ट नंबर क्या है, जीरो है, तो ये पूरा कॉपी हो जाएगा, sixteen one fourteen one fourteen and then nine, फिर जीरो। फिर टी फोर में भी सेम, यहाँ पे जीरो आ गया तो ये कॉपी हो जाएगा, टी फाइव भी पूरा कॉपी हो जाएगा, ठीक है। तो seventeen five zero nine seventeen fifteen zero five fifteen, ये हो गया। अब इसका एनालिसिस करेंगे। तो एनालिसिस कैसे कर सकते हो, ये जो पूरा कॉलम है कॉलम का, ठीक है, वो एनालिसिस में कॉपी कर दो, सेम एज इट इज यहाँ पे पूरा कॉपी कर दो। तो zero eight sixteen fourteen and seventeen पूरा एज इट इज कॉपी करना है, इसमें कोई चेंजेस नहीं करना है कि हमें एनालिसिस करना है। फिर यहाँ पे लिखा हमने फिर thirteen fourteen nine zero five five two zero nine fifteen, ठीक है। अब एनालिसिस करते हैं। एनालिसिस में क्या कहते हैं आपको कि numbers of row is equal to numbers of column, ठीक है, और ये इक्वल किसके आना चाहिए, ठीक है, लाइन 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 ड्रॉ, ठीक है, लाइन ड्रॉ। हमने लाइन कितना ड्रॉ किया हुआ है। अभी ये लाइन कैसे ड्रॉ करते हैं हम बेसिकली कि सबसे ज़्यादा जीरो जहाँ पे दिखता है ना पहले उसको कट करते हैं। तो अपने पास टोटल नंबर ऑफ रो कितना है, फाइव है, और नंबर ऑफ कॉलम कितना है, फाइव है। तो अपने को टोटल फाइव लाइन को ड्रॉ करना है। वो कैसे करते हैं हम लोग ये देखते हैं। देखिए यहाँ पे जीरो सबसे ज़्यादा कहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो अगर मैं देखूँ ऐसा वर्टिकली देखूँ तो यहाँ पे दो जीरो दिखाई दे रहा है, ठीक है। और ऐसा वर्टिकली देखूँ तो यहाँ पे वन दिखाई दे रहा है, वन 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 ऐसा दिखाई दे रहा है, राइट। अगर मैं इसको हॉरिजॉन्टली देखता हूँ तो इसमें वन दिखाई दे रहा है, इसमें टू, ठीक है, फिर वन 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 सब में, राइट ना, सब में वन वन जीरो है, क्लियर। तो पहले क्या करना है, जो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम जीरो जहाँ पे रहेगा वहाँ से कट कर सकते हो। अभी मेरे पास दो जगह से है, ठीक है, एक कॉलम वाइज है, एक रो वाइज है। तो आप पे डिपेंड है आपको रो वाइज जाना है या कॉलम वाइज जाना है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ ना, ऐसा कॉलम वाइज जाता हूँ, तो यहाँ पे ऐसा ऐसा है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, एक लाइन हो गया, एक लाइन मैंने ड्रॉ कर दिया, राइट। तो अभी मैं इसको ना ऐसे जब रो वाइज जाऊंगा तो मैं इसको काउंट नहीं करूंगा जीरो, क्योंकि ये कट हो चुका है, राइट। तो अभी यहाँ पे एक जीरो है तो इसको मैं एक ही काउंट करूंगा। तो आप इसको ऐसा हॉरिजॉन्टल कट करो या वर्टिकल कट करो, आप पे डिपेंड है, क्लियर, समझ रहे हो यहाँ पे। तो चलो यहाँ पे भी मैं इसको ऐसा कट कर देता हूँ, ये टू हो गया। आप कैसे भी कट कर सकते हो, आपको चाहिए ऐसा कट करना है तो आप ऐसे भी कट कर सकते हो, ठीक है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। अगर यहाँ पे अगर होगा, ठीक है, कट होगा प्रॉपर तरीके से तो ही कर सकते हैं। और याद रखिए पेपर में क्या होता है ना, जो Question Paper होता है उसमें आपको इसी तरीके के Question पूछे जाते हैं, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड Question नहीं पूछे जाते हैं। आप क्या करना है, इसको असाइंड करना है, ठीक है। फिफ्थ, फिफ्थ स्टेप क्या आएगा, असाइंड या असाइनमेंट। अभी असाइनमेंट के लिए भी क्या करेंगे हम, सेम यहाँ पे कॉपी करते हैं, ठीक है। यहाँ पे सेल्समैन लिखा हमने, टेरिटरी लिखा, इसमें मिलता हूँ T one, T two, T three, T four and T five, ठीक है। टेरिटरी नहीं लिखा मैंने यहाँ पे, डायरेक्ट लिखा यहाँ पे, ये हो गया। चलो अभी ये पूरा कॉपी करेंगे तो इसमें क्या है, zero zero fifteen thirteen five eight zero eight fourteen two, फिर यहाँ पे sixteen one fourteen nine zero fourteen seventeen five zero nine seventeen fifteen zero five fifteen. अभी देखो असाइनमेंट कैसे करना है ना, जहाँ पे जीरो बस वहीं पे असाइनमेंट कर सकते हैं। मैं आपको थोड़ा सा नीचे से समझाता हूँ क्योंकि नीचे से आपको समझने में थोड़ा सा ईजी हो जाएगा। अभी एस फाइव में जीरो कहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे, ठीक है। तो मैं सेल्समैन फाइव को कौन सा टेरिटरी दूंगा, टी थ्री दूंगा, ठीक है। और इसके अगेंस्ट में कोई जीरो है क्या, मतलब अगेंस्ट मतलब देखो कॉलम में कोई जीरो है क्या, रो में कोई जीरो है क्या, नहीं है, ठीक है। अगर रहेगा तो उसको कट कर देने का, उस पर क्रॉस कर देने का।
एस फोर पे देखो एक ही जीरो है यहाँ पे भी, इसके अगेंस्ट में कोई जीरो है क्या, नहीं है। सेल्समैन को मैं टेरिटरी फोर दूंगा। सेम एस थ्री में देखो एक ही है, इसके अगेंस्ट में कोई जीरो है क्या, नहीं है, ठीक है। अभी आते हैं एस टू में, अभी एस टू में देखो दो जीरो है यहाँ पे कहीं पे, है ना, तो अभी कौन सा देने का, समझ रहे हो, यहाँ पे कौन सा देने का, बस इतना याद रखने का कि अगर उसके अगेंस्ट में कोई जीरो रहेगा तो वो कट हो जाएगा। तो मैं पहले एस टू को नहीं करता हूँ, एस वन को करता हूँ। एस वन में यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे एक जीरो है और कोई इसमें है नहीं ऐसा, तो एस सेल्स सॉरी सेल्समैन को टेरिटरी वन देता हूँ मैं। अभी इसके अगेंस्ट में जो जीरो है वो कट हो जाएगा, मतलब अब टेरिटरी किसको नहीं जाएगा, territory one only salesman one के लिए। टेरिटरी फाइव सॉरी टेरिटरी थ्री देखो, थ्री में सेल्समैन फाइव जाएगा, ठीक है। टेरिटरी फोर में सेल्समैन फोर जाएगा, थ्री में थ्री जाएगा, इतना समझा। और ये टू है तो टू इसको जाएगा फिर, ठीक है। हर एक सेल्समैन को ईच एंड एवरी टेरिटरी मिलना चाहिए, एक ही टेरिटरी मिलना चाहिए, हाँ ठीक है, सब नहीं देना है अपने को, एक सेल्समैन एक सिंगल सा टेरिटरी, बस खत्म। तो ये हो गया, मैंने असाइनमेंट कर दिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसका ऑप्टिमल सीक्वेंस निकालेंगे या अपना टोटल सेल्स जनरेटेड निकालेंगे कितना आएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे इसके नीचे देख लेते हैं हम लोग। ये होगा अपना सिक्स्थ स्टेप्स, जहाँ पे हम लोग फाइंड करेंगे ऑप्टिमल Solution. क्या फाइंड आउट करेंगे, ऑप्टिमल Solution, ठीक है। अब इसमें क्या आएगा आपका, पहला सेल्समैन लिख लेते हैं, सेल्समैन, फिर टेरिटरी लिख लेते हैं, ठीक है। फिर इधर पे अमाउंट आएगा, क्या आएगा, अमाउंट, मतलब सेल्स इन रुपीस, तो सेल्स इन रुपीस, ठीक है। अभी सेल्समैन अपने पास कहाँ से लिखना है, यहाँ से, ठीक है। तो टोटल कितने सेल्समैन है, फाइव सेल्समैन है, तो मैंने फाइव सेल्समैन से यहाँ पे राइट डाउन कर दिए, समझ। अब टेरिटरी कितना है यहाँ पे, सेम है, फाइव है, तो अपने को सिर्फ चेक करना है कि सेल्समैन वन को कौन सा टेरिटरी क्या है, टी वन, तो यहाँ पे टी वन लिखना है, टू को टी टू, ठीक है। फिर थ्री पे, थ्री पे क्या है, फाइव है, टेरिटरी फाइव। फिर एस फोर पे क्या है, टी फोर, टी फोर और टी फाइव। अभी इसका आपको अमाउंट लिखना है, ठीक है। तो अमाउंट अपने को कहाँ से लिखना है, मेन Question से लिखना है। मेन Question यहाँ पे देख सकते हो, S one T one, S one T one का कितना है, ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स। फिर एस टू टी टू का कितना है, ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ पे ट्वेंटी सेवन लिखा। फिर S three T five thirty है, तो थर्टी लिखा। फिर फोर पे कितना देखते हैं यहाँ पे, फोर पे थर्टी, फोर पे भी थर्टी है। और फाइव पे कितना है यहाँ पे, ट्वेंटी फाइव, ठीक है। टी फोर यहाँ पे टी थ्री आएगा, सॉरी, ठीक है। टी थ्री पे कितना है, ट्वेंटी फाइव, ठीक है। मेन Question से ही हमने सब कुछ लिखा हुआ है। अब हम इसका टोटल कर देंगे क्लास, चलिए इसको ऐड कर लेते हैं तो अपना टोटल आएगा। आप कैल्सी भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो।
वन थर्टी एट, क्लियर। तो अपने पास क्या आ गया, वन थर्टी एट टोटल इसका आ गया। मतलब ये जो है ये अमाउंट किसमें होगा, लाख में होगा। चलिए अब इसके लिए हम स्टेटमेंट देते हैं इसका, तो अपने को अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो इसका स्टेटमेंट क्या है वो लिखते हैं, therefore optimal sales is rupees one lakh या वन थर्टी एट लाख, ठीक है। आई होप कि ये जो ट्रांसपोर्टेशन का सम्स था, ठीक है, असाइनमेंट वाला, ये आपको समझ में आ गया कि किस तरीके से इसको सॉल्व करना चाहिए, राइट। चलिए आप इसको नोट डाउन कर लीजिए। देन हम अब मूव ऑन करते हैं Question नंबर टू के डी पार्ट पे। ओके क्लास, अब हम स्टार्ट करते हैं Question नंबर टू का डी पार्ट, ठीक है। इसमें बेसिकली क्या है कि solve the following by graphical method, इस तरीके का Question गिवन है और आपको इक्वेशन गिवन है। आप ये देख सकते हैं ये जो इक्वेशन है ये एलपीपी के चैप्टर से इसको लिया गया। ऑब्वियसली ग्राफिकल मेथड करना है तो ये एलपीपी का पूरा कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे मैक्स जेड गिवन है आपको, ठीक है, और इसमें आपको इक्वेशंस गिवन है। इस इक्वेशन के बेसिस पे क्या करना है, उसको ग्राफ में लेके आना है एंड देन फिर इसको सॉल्व करना है, जो कि बहुत ही ईजी सा ये सम्स है, ठीक है। ग्राफ भी करना बहुत ही ईजी हो जाता है क्योंकि आ, कैसा है कि इसमें ज़्यादा कुछ आपको ज़्यादा हार्ड वर्क करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। करना क्या है वो देख लेते तो इससे हम ज़्यादा समझ में आ जाएंगे, राइट ना। तो फर्स्ट इसको सॉल्व में लेते, Solution लिखते हैं यहाँ पे। याद रखिए ये जो Question जो गिवन है ये क्या इन इक्वेशन है, क्या है ये इन इक्वेशन। इन इक्वेशन का मतलब क्या होता है, यहाँ पे जो लेस देन का साइन है ना, ये क्या बनाता है, इन इक्वेशन बनाता है। पहले हम इसको कन्वर्ट किस में करेंगे, इक्वेशन फॉर्मेट में, ठीक है। हर सबको नहीं करेंगे, जितने को अपने को सॉल्व करना है तो पहले उसको इक्वेशन फॉर्मेट में लेके आते हैं। जैसे कि अभी ये जो इक्वेशन नंबर वन है, ठीक है, इक्वेशन नंबर टू है यहाँ पे, ठीक है, इक्वेशन नंबर थ्री है, तो एक एक को सॉल्व करेंगे। तो ये इन इक्वेशन से फर्स्ट वन हम किसमें कन्वर्ट करेंगे, इक्वेशन फॉर्मेट में। तो first question as it is copy करते हैं, four x one plus three x two, ये हो गया less than equal to twenty four, ठीक है, ये है इन इक्वेशन। तो पहले अब इसको इक्वेशन फॉर्मेट में लिखेंगे तो देयरफॉर करके लिखते हैं, therefore four x one plus three x two equal to twenty four, ये क्या हो गया, इक्वेशन हो गया। ऊपर वाला क्या हो गया, इन इक्वेशन हो गया। जब भी लेस देन या मोर देन का साइन आता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, इन इक्वेशन बोलते हैं। और जब ये इक्वल में आ जाता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, इक्वेशंस, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे लेट करते हैं, let x one equals to zero, ठीक है, x one equals to zero यहाँ पे आ जाएगा। तो अब ये जो इक्वेशन देख रहे हो आप, उसके अंदर हम क्या करेंगे ना, जीरो सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। तो अब जीरो सब्स्टिट्यूट कर देंगे तो पहले क्या करते हैं, इक्वेशन इधर लिखते हैं फोर और एक्स वन के प्लेस पे zero plus three x two equals to twenty four, तो ये पूरा जीरो हो गया। तो three x two equals to twenty four और एक्स टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ठीक है, ट्वेंटी फोर को थ्री से डिवाइड करते हैं तो एट आ जाएगा। कितना आ जाएगा, एट, समझ। तो अपने पास यहाँ पे इक्वेशन मिल गया है, x comma y equals to कितना आएगा, ठीक है, सॉरी यहाँ पे एक्स टू लिख दिया मैंने, हाँ सॉरी यहाँ पे एक्स टू ही है, एक्स टू, तो यहाँ पे यहाँ पे भी चेंज करेंगे हम लोग एक्स वन और एक्स टू लिखेंगे। तो एक्स वन को हमने जीरो कंसिडर किया था और एक्स टू की वैल्यू एट आ गई, ठीक है, इस तरीके से। अब हम क्या करते हैं यहाँ पे अगेन सेम इक्वेशन, अभी लेट करेंगे एक्स टू की वैल्यू जीरो, ठीक है, कितना रखेंगे एक्स टू की वैल्यू जीरो। तो सेम इक्वेशन अपने पास, ये इक्वेशन पे एक्स टू के प्लेस पे अभी जीरो रखना है, फोर एक्स वन लिखा प्लस थ्री, एक्स टू के प्लेस पे zero equals to twenty four, ठीक है। तो ये पार्ट पूरा जीरो हो गया, तो four x one equals to twenty four आ गया यहाँ पे, तो एक्स वन की वैल्यू आ जाएगी सिक्स, ठीक है। तो इसको ब्रैकेट में लिखते हैं x one comma x two equals to क्या आएगा यहाँ पे, देखो अभी एक्स टू की वैल्यू हमने क्या ले लिया, जीरो ले लिया है, और एक्स वन की वैल्यू सिक्स है, तो सिक्स कॉमा जीरो। सो तो ये एक इक्वेशन सॉल्व हो गया और एक इक्वेशन में अपने को दो पॉइंट मिल गया, एट और सिक्स। अभी सेकंड इक्वेशन लेंगे, ठीक है। सेकंड इक्वेशन क्या है, एक्स वन, राइट, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये फर्स्ट इक्वेशन हो गया। सेकंड इक्वेशन क्या है, x one is less than equal to four point five है, ये सेकंड इक्वेशन है अपने पास। तो अभी लेट करते हैं, लेट, ठीक है, इसमें कुछ लेट करने की जरूरत ही नहीं है। अगर मैं इसको इक्वेशन फॉर्मेट में लिखूँ तो कैसे लिखूंगा, x one equal to four point five, बस इतने ही दिया हुआ है, ठीक है, यही दिया हुआ है, तो उसको मैंने ऐसे ही लिख दिया तो हो गया ये सॉल्व। अभी x two third equation, x two is less than equal to six है, ये थर्ड इक्वेशन है। अब इसको भी इक्वेशन फॉर्मेट में लिखूंगा तो इक्वल करके सिक्स लिखूंगा, तो ये हो गया, ठीक है। याद रखिए ये अलग इक्वेशन है और ये अलग इक्वेशन है, राइट। अब हम क्या करेंगे, इसको ग्राफिकल मेथड में लेके आते हैं। तो मैं यहाँ पे स्पेस कर देता हूँ, तो अभी हम प्रॉपर एक ग्राफ बना सकते हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, X axis and Y axis बना लेते हैं। यहाँ पे हो गया ओरिजिन, ये आपका हो गया एक्स एक्सिस, ये हो गया वाई एक्सिस, ठीक है। अभी यहाँ पे आपको वन वन सेंटीमीटर्स लेना है, ठीक है, और ये कितना लेना है पहले वो देख लेते हैं। यहाँ पे वाई नहीं लिखता हूँ मैं, यहाँ पे एक्स टू लिखता हूँ और यहाँ पे एक्स वन, एक्स वन, ठीक है। अब इसमें देखो एक्स वन, जहाँ पे भी एक्स वन दिखाई दे रहा है आपको, अभी एक्स वन की वैल्यू देखो यहाँ पे सिक्स है, एक्स वन की वैल्यू यहाँ पे कितनी है फोर पॉइंट फाइव। तो सबसे बिगर नंबर क्या है इसमें, एक्स वन में सिक्स है। सेम इसी तरीके से एक्स टू देखेंगे तो एक्स टू में बिगर नंबर क्या है, एट है अपने पास, क्या है एट। तो मतलब ये एक्स टू है, इसमें एट तक जाएंगे, इसमें सिक्स तक जाएंगे हम लोग, ठीक है। One two three four five six, बराबर, इसमें एट तक जाएंगे, one two three four five six seven और ये एट हो गया, ठीक है। ओके, अभी इधर साइड में हम स्केल भी लिखेंगे, नहीं लिखोगे तो भी चलता है यहाँ पे, ठीक है। One centimetre equals to one unit, ये किस पे है, एक्स वन पे, ठीक है, और एक्स टू पे क्या है यहाँ पे, one centimetre equals to one unit, same है यहाँ पे भी, क्लियर यहाँ तक? अभी हम यहाँ से पॉइंट लेते हैं, ठीक है। पॉइंट अपना कहाँ पे, देखिए फर्स्ट क्या है यहाँ पे एक्स वन पे जीरो है और एक्स टू पे एट है, तो एक्स वन पे जीरो हो गया और एक्स टू पे यहाँ पे एट हो गया, ठीक है। और यहाँ पे देखते हैं ये एक ही इक्वेशन है, एक ही इक्वेशन में देख रहे हैं, अभी बस ये इक्वेशन है, इसमें सिक्स है, यहाँ पे सिक्स है, ठीक है, इस तरीके से। अभी हम इसको पूरा ज्वाइंट कर लेते हैं अच्छे तरीके से।
मैं दूंगी आपको।
ओके, देखिए मेरा प्रॉपर तो लाइन नहीं गया है, लेकिन आपको प्रॉपर लाइन नहीं बनाना है। और ये जो लाइन बन गया है इस पर आपको इक्वेशन राइट डाउन कर लेना है। क्या करना है, इक्वेशन। इक्वेशन क्या था अपने पास, four x one plus three x two, देखिए इस less than equal to twenty four. तो ये इक्वेशन यहाँ पे मैंने राइट डाउन कर लिया है। अब सेकंड इक्वेशन क्या था मेरे पास, यहाँ पे देख सकते हो एक्स वन की वैल्यू कितनी, फोर पॉइंट फाइव है, तो इसके इन बिटवीन लेते हैं फोर पॉइंट फाइव, ठीक है। ये सेकंड इक्वेशन है, इसको थर्ड इक्वेशन के साथ कंबाइन नहीं कर सकते ना, यहाँ पे सिक्स नहीं बना देना तो वो रॉन्ग हो जाएगा। एक्स वन मतलब first equation, second equation, third equation, तीन इक्वेशन, that is में यहाँ पे तीन लाइन बनेगा। तो अभी यहाँ पे कैसे लाइन बनेगा, ठीक है, इसमें देखो एक्स टू की वैल्यू नहीं है, एक्स टू की वैल्यू क्या हो जाएगी फिर जीरो हो जाएगी, तो इसमें आएगा फोर पॉइंट फाइव। अब इसको क्या करना है, ऐसा पैरेलल बनाना है, सीधी लाइन लेनी है यहाँ से, ऐसा सीधा लाइन लेना है, ठीक है, पैरेलल टू वाई एक्सिस हो जाएगा। I think ये थोड़ा सा ऐसा क्रॉस चला गया, ठीक है, तो इसको सीधा कर लेते हैं पहले, ठीक है। तो देख सकते हो अभी भी हल्का सा मेरे ख्याल से क्रॉस जाएगा, लेकिन आप लोग प्रॉपर स्केल से बनाना, ठीक है, गलती नहीं करना आप लोग। यहाँ पे क्या है, x one is less than equal to कितना है, फोर पॉइंट फाइव, ठीक है। अभी जो थर्ड इक्वेशन उसमें क्या एक्स टू की वैल्यू सिक्स है, तो यहाँ पे सिक्स है, राइट। तो इसको ऐसा भी एक्स एक्सिस के पैरेलल में लेके जाएंगे, और इस इक्वेशन क्या था, x two is less than equal to six, समझे, यहाँ पे इस तरीके से आपका बनेगा। अब क्या करना है बेसिकली, ये तो हो गया ग्राफ रेडी हो गया अपना, ठीक है। मैक्सिमाइज का समय, कौन सा समय ये मैक्सिमाइज का, देख सकते हो यहाँ पे मैक्सिमाइज, और इसमें साइन देखो क्या है, लेस देन का साइन है, ठीक है, लेस देन इक्वल टू का साइन है। मैंने लास्ट टाइम आपको लेक्चर्स में भी बताया हुआ है और जो पेपर Solution सब जगह बताया मैंने कि अगर लेस देन इक्वल टू का साइन आएगा तो इसमें क्या बनता है, फिजिबल Solution बनता है। क्या बनता है, फिजिबल Solution या फिजिबल रीजन, ठीक है, इस तरीके से। अगर लेस देन का साइन आएगा तो ये कहाँ जाएगा, ओरिजिन, कहाँ जाएगा, ओरिजिन की साइड में। लेस देन है ना तो ओरिजिन होगा, और मोर देन इक्वल टू का साइन आया तो क्या होगा, ये नॉन ओरिजिन। ठीक है, अभी ये ओरिजिन क्या है और नॉन ओरिजिन क्या समझाता हूँ मैं। यहाँ पे देखो ये ओ लिखा है तो ये ओरिजिन हो गया, ठीक है, मतलब इसके साइड क्या बनेगा, अपना फिजिबल रीजन बनेगा, ठीक है, और नॉन ओरिजिन मतलब ये जो पूरा पार्ट है ना ये क्या है, नॉन ओरिजिन हो जाएगा फिर, क्लियर। तो अभी अपने पास साइन कौन सा आया, लेस देन इक्वल टू का साइन आया, तो मतलब ओरिजिन। तो ओरिजिन में ये वाला पार्ट पूरा कवर होगा, देख रहे हो, देखो ये बॉर्डर है, हाँ ये बॉर्डर के उस पार नहीं जाना है, ये लाइन जहाँ से ऐसा कट होके आएगी सब ओरिजिन हो जाएगा फिर ये, ठीक है, ये सब ओरिजिन के साइड जाएगा। तो आपको ऐसा इस तरीके से एक लाइन वैसा ड्रॉ कर देना है, आपके ऊपर है, आप यहाँ पे जो भी करो, लेकिन मैं क्या बेसिकली इजी और अच्छा दिखने के लिए ऐसा लाइन ड्रॉ कर दो, बस सिंपल सा। और इसमें बता दो ये क्या है, फिजिबल रीजन, ठीक है, फिजिबल रीजन हो गया ये, ठीक है। अभी ये इसके अंदर देखो बॉर्डर है ना, ये ये क्या है अपना बॉर्डर हो गया यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, ये क्या हो गया, बॉर्डर हो गया ऐसा। ये ओरिजिन है तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, जीरो, ठीक है। ये बॉर्डर पे जितने भी पॉइंट है यहाँ पे दिखाई दे रहे सब आएंगे, सबको हमको कंसिडर करना है। तो पहले तो ओरिजिन से यहाँ पे जीरो हो गया, यहाँ पे ले लो पॉइंट ए ले लो यहाँ पे, ठीक है, इसका क्या है जीरो कॉमा सिक्स, क्योंकि ये वाई एक्सेस पे या एक्स टू पे है तो इसलिए जीरो कॉमा सिक्स हो गया, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो ये इंटरसेक्ट किया हुआ है, ठीक है, इसको बी ले लो अभी, चाहे तो मैं नीचे लिख लेता हूँ, यहाँ पे बी। अभी इसका पॉइंट निकालेंगे हम लोग, हाँ तो निकालते हैं इसको थोड़ा सा साइड में रखते हैं, अभी आगे देखते हैं। यहाँ पे देखो ये इंटरसेक्ट हुआ है, तो इधर पे पॉइंट सी आ गया अपने पास, और यहाँ पे जाके फिर एंड हुआ है, तो ये क्या होगा पॉइंट डी, और डी का क्या है अपने पास फाइव कॉमा जीरो, इस तरीके से। तो चलिए अभी बी और सी की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो क्या करना है आपको स्केल रख के देखना है कि ये लाइन जाएगा कहाँ, ऐसा, ठीक है, ऐसा dot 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 करके देखना है ये लाइन एग्जैक्ट जाएगा कहाँ पे, ठीक है। एक तो अपना सिक्स पे जा रहा है बराबर, और एक किस पे जाएगा आपका वो देखना है। तो अभी देखिए यहाँ पे मैंने प्रॉपर ग्राफ नहीं बनाया और मेरा लाइन आगे पीछे भी हो रहा है, तो यहाँ पे मैं एग्जैक्ट कितना लेके चलता हूँ, ए वन लेके चलता हूँ। क्या लेके जा रहा हूँ मैं, वन, ठीक है। आपको देखना है कि एग्जैक्ट कितना जा रहा है, तो वहाँ पे इतना लिख देना, लेकिन ये किस पे, सिक्स पे, ठीक है। तो ये सिक्स फिक्स है, सिर्फ अपना वन का जो दिक्कत है, ठीक है, वन का मतलब एग्जैक्ट वैल्यू नहीं पता चलता है, ठीक है, वन पॉइंट फाइव भी हो सकता है या वन भी हो सकता है, ठीक है। सेम इसी तरीके से आपको इस पे भी जाना है, पॉइंट सी पे, पॉइंट सी पे देखो ये एक्स एक्सेस पे, एक्स एक्सेस पे कितना जा रहा है, ये यहाँ पे फोर पॉइंट फाइव जा रहा है, तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ four point five, sorry x axis पे लिखना था फोर पॉइंट फाइव, ठीक है। फिर इसको मैं इस तरीके से वाई एक्सेस पे लेके जाऊंगा या एक्स टू पे लेके जाऊंगा, ऐसे देख सकते हो। तो ये मैं इसको एग्जैक्ट अभी टू लेके जाता हूँ। आप लोग क्या करना, ग्राफ पे करना और अच्छी तरीके से स्केलिंग करके करना स्केल से, तो आपको एग्जैक्ट नंबर मिल जाएगा कि कितना जाएगा। तो ये सब इंटरसेक्ट हो रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। इतना हो गया ग्राफ। अब इसके बाद एक ही कॉलम बनाना है, मतलब एक आपको कॉलम रेडी करना है, टेबल रेडी करना है, उसके बाद Solution हो गया। उस टेबल को हम बोलते हैं वर्टेक्स टेबल, क्या है? वर्टेक्स टेबल, ठीक है। इसमें लिखेंगे हम लोग, कॉलम बनाएंगे, वर्टेक्स बनाएंगे, फिर कोऑर्डिनेट पॉइंट बनाएंगे, और इस पर फिर जो अपना इक्वेशन है, मेन इक्वेशन ये वाला max z equal to four x one plus three x two, ठीक है, ऐसा कॉलम बना देंगे। हो गया ये। हम्म, अभी वर्टेक्स में क्या ओरिजिन है जिसकी वैल्यू जीरो जीरो है यहाँ पे, ठीक है, एक्स वन की वैल्यू जीरो है और एक्स टू की वैल्यू भी जीरो है, ओरिजिन। फिर ए है अपने पास पॉइंट, ए में क्या जीरो सिक्स है, जीरो सिक्स, तो यहाँ पे एक्स वन की वैल्यू जीरो हो गई और एक्स टू की वैल्यू सिक्स हो गई, ठीक है। फिर बी में क्या है आपके पास, देखो यहाँ पे वन कॉमा सिक्स, तो एक्स वन की वैल्यू वन हो गई और एक्स टू की वैल्यू सिक्स हो गई। फिर सी, सी में क्या है फोर पॉइंट फाइव है कॉमा टू है, तो एक्स वन की वैल्यू फोर पॉइंट फाइव हो गई और एक्स टू की वैल्यू टू हो गई, ठीक है, इस तरीके से। और क्या है अपना पॉइंट डी भी आया है, तो फाइव कॉमा जीरो, तो इसमें एक्स वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी फाइव और एक्स टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी जीरो। ये हो गया वर्टेक्स हो गया, कोऑर्डिनेट पॉइंट हो गया। अब मैक्स जेड लिखते हैं इसमें, हाँ ठीक है। मैक्स जेड में क्या कहते हैं आपको, एक्स के एक्स वन के प्लेस पे जीरो, एक्स टू के प्लेस पे जीरो। यहाँ पे मैं सिर्फ एक ही कर रहा हूँ, आप इसको डायरेक्टली कर सकते हो, जरूरी नहीं है इसको सॉल्व करना है आपको, ठीक है। फोर यहाँ पे एक्स वन के प्लेस पे जीरो और एक्स टू के प्लेस पे भी जीरो, तो आंसर क्या आएगा जीरो। चलिए मैं आपके लिए पूरा कर देता हूँ यहाँ पे ताकि आपको कंफ्यूजन ना रहे, ठीक है। एक्स वन के प्लेस पे जीरो, एक्स टू के प्लेस पे सिक्स, तो इधर जीरो हो गया और ये सिक्स थ्री ज़ा एटीन हो गया। फिर यहाँ पे वन रखा एक्स वन के, के प्लेस पे और एक्स टू के प्लेस पे सिक्स, फोर प्लस एटीन तो ट्वेंटी टू, फोर वन ज़ा फोर, फिर थ्री थ्री सिक्स ज़ा एटीन, एटीन प्लस फोर ट्वेंटी टू हो गया। फिर यहाँ पे <clears throat> देखते हैं अभी फोर, इधर पे फोर पॉइंट फाइव, फिर प्लस इधर पे सिक्स, सही इधर पे थ्री था, और एक्स टू के प्लेस पे टू, तो फोर पॉइंट फाइव इंटू फोर करते हैं तो एटीन आएगा आंसर, कितना आएगा एटीन, एटीन प्लस सिक्स करेंगे तो ट्वेंटी फोर, ठीक है। वन टू थ्री फोर हो गया, ये फाइव, ये लास्ट वन कर रहे हैं हम लोग। ये पार्ट पूरा जीरो हो गया, यहाँ पे थ्री है, ये जीरो हो गया और फोर फाइव था ट्वेंटी, ठीक है। तो अब यहाँ पे देख सकते हो जो मैक्सिमम नंबर है ना वो लेना है। यहाँ पे मैक्सिमम नंबर क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपको, ये ट्वेंटी फोर दिखाई दे रहा है, क्या दिखाई दे रहा है ट्वेंटी फोर। अब ये ट्वेंटी फोर पे कोऑर्डिनेट पॉइंट कहाँ जाएगा, सी वाले पे, ठीक है। तो यहाँ पे पूरा सी का आएगा ये वाला, देखिए ट्वेंटी फोर, तो ये अपना आंसर रहेगा। तो उसके लिए मैं आंसर यहाँ पे लिख रहा हूँ, स्पेस नहीं है, यहाँ पे लिखेंगे हम मैक्स Max Z equals to twenty four, ठीक है। और इसका कोऑर्डिनेट पॉइंट लिखते हैं, coordinate point is x one equals to कितना है, x one equals to four point five और x two equals to two, ठीक है। तो ये मेरा हो गया कंप्लीट पूरा आंसर। इस तरीके से हम ग्राफिकल मेथड सॉल्व करते हैं। बस याद रखिए मेरा आंसर 24 आया है, ठीक है, आपका भी आंसर मतलब 20 के बीच में ही होगा, मतलब 20 से लेके 30 के इन बिटवीन का नंबर ही होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो नंबर है वो थोड़ा सा डिफर कर रहा है, ठीक है, तो इसलिए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है अगर आपका आंसर 24 नहीं आ रहा है, बस 24 के आसपास का नंबर होगा, मतलब कि 20 से लेके 30 के बीच का कोई भी नंबर। तो आई होप कि ये जो Question नंबर 2 का डी था एलपीपी का, ठीक है, ग्राफिकल मेथड, ये आपको समझ में आ गया कि किस तरीके से सॉल्व करना चाहिए, ठीक है। अगर इसके रिगार्डिंग कोई डाउट है तो डेफिनेटली आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। ऑपरेशनल रिसर्च का जो पूरा कंप्लीट सिलेबस, ठीक है, मैंने सिखाया हुआ है इस चैनल पे, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हुआ है। और जो आपके 3 इयर्स के पेपर्स है, ठीक है, और जैसे ही अपना ये पेपर कंप्लीट हो जाएगा तो 2023 नवंबर का जो पेपर्स है, ठीक है, उसको भी हम सीखेंगे इसको किस तरीके से सॉल्व करना चाहिए, राइट ना। बने रहिए चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। Thank you for watching.